तेरह अक्टूबर को देश दुनिया में रिलीज़ होने जा रही है हम चाहते हैं फिल्म। सबसे पहले आप यहाँ पर पोस्टर देख लीजिए, हम तुम्हें चाहते हैं। और अब मेरे साथ में स्टार कास्ट मौजूद है। हम तुम्हें चाहते हैं कि एक एक करके हम सभी से बात करेंगे, लेकिन शुरुआत करते हैं इस वक्त सबसे पहले ज, जनमेजय सिंह जी से, जो कि डेब्यू करने जा रहे हैं, शुरुआत करने जा रहे हैं। शुरुआती कदम कहीं ना कहीं घबराने वाला होता है, लेकिन आपके चेहरे पर हमें एंग्जाइटी कम दिखाई दे रही है, एक्साइटमेंट ज़्यादा। सही बात है?
जी, मैं घबराता नहीं हूँ, घबराना चाहिए नहीं इंसान को कभी। हाँ, हर एक जो सिचुएशन होता है एक चैलेंज ही है लाइफ में, आता रहता है। तो मैं एंग्जाइटी लूँ और डरूँ कि ऐसा होगा वैसा होगा, तो वो जस्टिस खुद के लिए सही नहीं है।
क्या कुछ तैयारियां करने पड़ी आपको इस रोल के लिए? क्या खास है इस रोल में? क्यों आपने इस फिल्म को चुना अपनी शुरुआत करने के लिए? कुछ उस बारे में दर्शकों को बताइए।
शुरुआत तो मेरी बचपन से ही हो गई थी, जब मैं थिएटर वगैरह करता था अपने स्कूल में। मैंने स्कूलिंग ऐसी करी है, Delhi public school Vasant Kunj and D C A C college Delhi university से ग्रेजुएशन की। तो मैं बहुत थिएटर में बहुत करता था, तो शुरुआत तो शुरू से ही कर दी थी मैंने। मौका मेरे को अब जाके मिला करने का।
कैसे मौका मिलना हुआ? क्योंकि दर्शक ये भी जानने के लिए बेताब हैं कि मौका कैसे मिल पाता है।
देखिए, मौका कैसे मिल पाता है, किस्मत से मिलता है मौका, है ना, कि बिना किस्मत के तो कुछ होता नहीं है। तो मौका कैसे मिला, मेरे जो डैड हैं उनके फ्रेंड हैं गोविंद बंसल सर, तो उनको एक फ्रेश फेस चाहिए था लॉन्च करने के लिए और मैं इंटरेस्टेड था करने में। तो फिर मुलाकात हुई, थोड़े स्क्रीन टेस्ट हुए, script reading, rehearsals and all that जो होता है कि उस लुक के लिए परफेक्ट हो गई नहीं। जब वो ओके हुआ उसके बाद वो हमने थोड़ा स्टार्ट किया सब कुछ।
थोड़ा सा ऑडियंस को आप स्टोरी थोड़ी सी बताना चाहेंगे कि वो क्या रीजंस होंगे, वो क्या दो कारण होंगे कि ऑडियंस जाए सिनेमा घरों में फिल्म को देखने के लिए?
देखिए, ऑडियंस को मैं ये मैसेज देना चाहूँगा कि अगर आप थोड़ा लाइट फील करना चाहते हो तो ज़रूर जाओ, क्योंकि आपको ज़्यादा इसमें स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही लाइट हार्टेड फिल्म है, commercial at the same time masala and very you know light hearted situational comedy romantic film, और बहुत ही ज़्यादा एकदम लाइट है फिल्म।
दो खूबसूरत अभिनेत्रियों के साथ आपकी शुरुआत होने जा रही है, क्या कहेंगे दोनों अभिनेत्रियों के साथ में आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा? और अंत में राजा किसके पास जाता है दोनों रानियों में से, ये हमें रिवील हो पाएगा?
देखो, हो सकता है राजा किसी के पास भी ना जाए।
तो देखिए वो रिवील नहीं होगा। ऋतुपर्णा जी साफ साफ ये बता रही हैं, नेशनल अवार्ड विनर हैं, उनसे बात करते हैं। मैम, आपकी शुरुआत सभी जानते हैं, जाना माना चेहरा है आप। आपने जब इस फिल्म के लिए साइन किया, आपके मन में क्या द्वंद्व था, क्या डर था?
<laughs> डर तो बिल्कुल नहीं था, क्योंकि मैं डरती नहीं। जैसे जनमेजय ने भी बोला भी, I am I am a very fearless person, क्योंकि uh, मुझे चैलेंजेस एक्सेप्ट करना आता भी है और मैं चैलेंजेस को फेस uh, करना चाहती भी हूँ ज़िंदगी में। इसीलिए बहुत ज़्यादा कुछ एक्सप्लोर करना चाहती हूँ जो एक्सप्लोर नहीं किया अभी तक। तो तो इसीलिए ये फिल्म मेरे लिए और एक नया uh, मोड़ है क्योंकि um, मुझे लगता है कि ये फिल्म की तो एक खासियत है definitely it's like a family film to me क्योंकि uh, रेगो रेमा जी बापी दा Govind ji Bappa they're all like an extended family मेरा। तो I think it's our family film so इसीलिए एक बहुत ही और एक स्पिरिट था अंदर में कि
कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ज़्यादा बढ़ गई।
रिस्पॉन्सिबिलिटी और, और वैसे भी मेरे ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी डाला जाता भी है। <laughs> I am quite quite experienced on that क्योंकि प्रोड्यूसर्स डायरेक्टर्स सब लोग लेते हैं।
जी
तो ये फिल्म की जो खासियत है जो मुझे और मुझे जैसे तुम मतलब प्रश्न किया कि what is the thing which actually triggered me वो है इस स्क्रिप्ट में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्विस्ट्स देखा मैंने जो कि एक लेडी के लेडी कैरेक्टर के लिए बहुत एक्साइटिंग है। एक इंडिपेंडेंट फेस एक कॉर्पोरेट वुमन एक रोमांटिक और dark side of her life so बहुत कुछ मिला के I think that became a very beautiful script for me और working with newcomers is my forte.
एम्पावरिंग रोल है कहीं ना इसी के साथ में देखिए रेगो हमारे साथ हैं जिनकी आवाज़ अंदाज़ बप्पी लहरी जैसा ही है। बप्पी लहरी जी की झलक आप में दिखाई देती है। बहुत खूबसूरत आपका गाना भी है, सेवा सेवा हमने सुना। क्या कुछ आप कहना चाहेंगे, आपका कैसा एक्सपीरियंस?
फर्स्ट ऑफ ऑल मैं कहना चाहता हूँ थैंक यू सो मच आप मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं, बहुत खुश और गर्व फील कर रहा हूँ। और सेवा सेवा बहुत ही यूनिवर्सल गाना है, बहुत ही सिंपल लिरिक्स है, सिंपल बीट्स है, लेकिन उसका रिदम है ना, लोगों को वो एक्साइटमेंट फील, लोगों को वो नचाता है। और ये ये यह मूवी पर मैंने यंगेस्ट प्लेबैक सिंगर का डेब्यू दिया है। और ऐसा नहीं हुआ है कि ग्रैंडफादर के ट्यून पर ग्रैंडसन गा रहा है, तो बहुत ही बड़ी चीज़ है मेरे लिए। हम सब
एंड ग्रैंडफादर जैसे आप बहुत क्यूट भी लग रहे हैं।
thank you so much ma'am, thank you. और मैं कहना चाहता हूँ दैट हम तुम्हें चाहते हैं बहुत ही रोमांटिक रोम कॉम फिल्म है, जैसे अनुस्मृति मैम ने, ऋतु मैम, ऋतु मैम ने बोला था, सॉरी। और ये फिल्म रिलीज़ हो रहा है थर्टीन अक्टूबर को, परसों रिलीज़ हो रहा है, वर्ल्ड वाइड रिलीज़ हो रहा है, थ्री हंड्रेड प्लस थिएटर्स में रिलीज़ हो रहा है। तो मैं बहुत खुश हूँ, बहुत एक्साइटमेंट फील कर रहा हूँ क्योंकि पहली बार थिएटर में मेरा वॉइस बजने वाला है और राजपाल जी मेरे वॉइस पर एक्टिंग कर रहे हैं, डांस कर रहे हैं, झूम रहे हैं। तो मैं यही कहना चाहता हूँ that thank you to everybody, thank you to Saregama मुझे लॉन्च करने के लिए इस रिकॉर्ड लेबल, और thank you so much to everybody, सब दर्शकों को दैट आप मेरे गाने सेवा सेवा को वायरल कर दिया है आप लोग ने, ट्रेंडिंग पर चला गया, मैं बहुत खुश हूँ।
इसी के साथ में अनुस्मृति जी भी हमारे साथ मौजूद हैं, यानी कि वो तीसरा अहम चेहरा इस फिल्म का। आपका रोल कहीं ना कहीं हमें समझ आ रहा है, कहीं ट्रायंगल बनता हुआ तो समझ आ रहा है, नज़र आ रहा है, लेकिन आप राजा के साथ जाती हैं नहीं जाती हैं, क्या कुछ होने वाला है, क्यों, क्या वो कारण होंगे कि ऑडियंस पहुंचे सिनेमाघरों में आपको देखने के लिए, फिल्म को देखने के लिए?
अब पहली बात तो राजा किसके साथ जाता है ये बात तो मैं बोल नहीं सकूंगी, उसके लिए आपको thirteenth अक्टूबर को जाना पड़ेगा।
When I was recording, uh, when I sang first time, I thought that rehearsal गाऊंगा नहीं गाऊंगा। I sang, then um, I, I
but Uh, मैं ये बोल सकती हूँ it's a rom com film और uh, आजकल के ज़माने में जो ऐसे होते हैं कि सबकी ज़िंदगी में इतनी you know stress होती है तो everybody wants to be like relax and chill so एक rom com light hearted movie देखना सबको पसंद है। I mean at the end of the day जब आप पूरा दिन काम करके घर आते हो you want to see a very light you know हंसना चाहते हो। सो, इस मूवी में आपको रोमांस मिलेगा आपको uh, बहुत कॉमेडी राजपाल यादव गोविंद नामदेव इन लोगों का कॉमेडी मिलेगा एंड uh, जो रोमांस है जो ट्रायंगल लव है तो uh, बहुत मज़ा आएगा ऑडियंस को।
यानी कि हर फ्लेवर मिलेगा, सब तरह का तड़का इस फिल्म में मिलने वाला है। आप भी जाकर ज़रूर देखिए, तेरह अक्टूबर को देश दुनिया में पूरे 300 से ज़्यादा थिएटर्स में रिलीज़ होने जा रही है हम तुम्हें चाहते हैं। कैमरा पर्सन पंकज के साथ जातिका सिंह, ABP News, दिल्ली।